नमस्कार दोस्तों अगर आप अपने लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं, तो अन्मोल जानकारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे सचे दिल से लिखे हर हर महादेव ओम नमस्शिवाय दोस्तों प्याज का प्रयोग लगभग हर घर में किया जाता है। प्राइफ प्याज का इस्तेमाल सबजी को स्वादिष्ट बनाने के लिए किया जाता है। अनेक लोग प्याज को सलाद के रूप में खाते है। क्या आपको पता है कि प्याज का प्रयोग सबजी या सलाद के अलावा एक औश्थी के रूप में भी किया जाता है। नहीं प्राक के रूप में उगाई जाने वाली एक वनस्पती है, जिसका उप्योग प्राचीन काल से ही ओश्धी तथा भोजन के घटक दोनों के रूप में किया जाता रहा है। अनेक प्राचीन आयूर्वेदिक ग्रंथों में प्याज के इसके गुंधर्मों का वर्नन मिलता है। कई बीमारियों के लिए यह दवा का काम भी करता है। आयू उर्वेद में प्याज के बारे में बहुत सारी अच्छी बाते बताई गई है। प्याज की कई प्रजातिया होती है। जंगली प्याज को वनस्पती विज्ञान में कहते है। प्याज के 5-10 मिली लीटर लीटर रसमें बराबर मात्रा में शेहिद मिलाकर आखों में लगाने से आखों की जोती बरती है। नाक के रोग में प्याज का सेवन लाबदायक प्याज के 10-20 मिली लीटर लीटर रसमें एक चम्मच शेहिद मिलाकर दिन में दो-तीन बार चातने से नजला मिटता है। नाक से खून आने के कई कारण होते हैं। नाक से खून आने प्रकार की समस्याएं दूर होती है। कफ दूर करने के लिए करे प्याज का सेवन छोटे बच्चों में कफ से होने वाले रोगों में प्याज के 5-10 मिली लीटर लीटर रसमें 10 ग्राम चीनी मिलाकर पिलाना चाही। छोटे बच्चे की माताओं को कफ से होने वाले रोगों की हालत में एक से दो नग प्याज को पानी में उबाले। इसे पिलाने से लाब होता है। इसका सेवन करने से वाद की कमी होती है और कफ पतला होकर बाहर निकल जाता है। घबराहत कम हो जाती है और पित भी बाहर निकल जाता है। दमा में लाबकारी है, प्याज का सेवन सांसों के रोग जैसे दमा के रोगी को प्याज का कारा बना कर 40-60 मिली लीटर लीटर की मात्रा में सुबह शाम पिलाने से तुरंत लाब होता है। प्याज के 20 मिली लीटर लीटर रस में 125 मिली लीटर ग्राम हींग और 1 ग्राम काला नमक वनीमबू का रस मिला ले। इसे दिन में 3 बार पिलाने से पेट के दर्द में लाब होता है। प्याज के 20-30 मिली लीटर लीटर रस का सेवन करना अच्छा होता है। दिन में 2-3 बार करने से खून आना बंध हो जाता है। सफेद प्याज का छाच के साथ सेवन करने से और भी ज्यादा लाब होता है। दो प्याज को बालू में भून कर या सेंकर छिलका उतार ले। इसका लुगदी बनाकर बवासीर के मसों पर बांधने से बहुत लाब होता है। प्याज के 125 मिली लीटर लीटर रस में 20 ग्राम मिश्री मिलाकर पिलाने से खूनी बवासीर में लाब होता है। प्याज की सबजी पकाकर छाच के साथ सेवन करने से भी खूनी बवासीर में लाब होता है। मध्यम आकार के 3 प्याज और 10-15 ग्राम इमली के पत्तों को मिलाकर पीस ले। इसे 500 मिली लीटर ग्राम की गोली बनाकर खिलाने से पेट साथ होता है। प्याज के इस्तेमाल से पेचिश का इलाज दस्त होने की हालत में प्याज के 6 मिली लीटर रस में 125 मिली लीटर ग्राम, काली मिर्च का चूर्ण, 250 मिली ग्राम कपूर तथा चूने या केले का 25 मिली लीटर लीटर पानी मिला ले। इसे पंदरह मिनट बाद या आधा घंटे के अंतर से देने से उल्टी तथा दस्त बंद हो जाते हैं। इससे शरीर की एंठन भी दूर हो जाती है। अन्य तरीके से उपचार के लिए 25 ग्राम प्याजवकाली मिर्च के चहनग को बिलकुल महीन पीस करजल में मिला कर पिला द देने से दस्त में लाब हो जाता है। इसमें थोड़ी मिश्री मिला दे तो और भी अच्छा परिनाम आता है। प्याज के 10 मिली लीटर लीटर रस में 125 मिली ग्राम का पूर्व बराबर मात्रा में चूने का पानी मिला कर पीने से भी दस्त में लाब होता है। केवल प्याज के सेवन से भी इसमें लाब होता है। प्याज के समस्या दूर होती है। प्याज के समस्या होती है। कच्चे प्याज का नेमित सेवन करने से मासिक चक्र भी नेमित होता है। कामशक्ती बढ़ाने में प्याज फाइदे मंद प्याज को किसी बर्तन में भर ले। इस बर्तन का मुह इस प्रकार बंद कर देना चाहिए कि उसमें हवा न जाने पा। इस बर्तन को जहां गाय बांधी जाती हो उस जमीन में गार देना चाही। चार महीने बाद निकाल कर एक प्याज रोज खाने से काम शक्ती बरती है। प्याज के आधा लीटर रस में दो लीटर शहेद वद दो सौपचास ग्राम चीनी मिलाकर शर्बत बनाकर रखे। इस शर्बत के पचीस मिली लीटर लीटर रोजाना सेवन करने से भी काम शक्ती बरती है। प्याज की तीस गाठों को लेकर बरतन में रखकर उन पर ताजा दूद इतना डाले कि दूद आठ अंगुल उपर रह। इसे आज पर इतना पकाए कि प्याज गलजा। पकने पर आग से नीचे उतार ले। अब प्याज के बराबर गाए का घी और बराबर मातरा में मधु मिला ले। इसे फिर से थोड़ी देर पकाए और अंत में साट ग्राम कुंजन डाले। इस औशधी को तीन से चार चमच की मातरा में रोज सेवन करे। गठिया का इलाज प्याज प्याज के रस और राई तेल को बराबर मातरा में मिलाकर मालिश करने से गठिया का दर्द दूर हो जाता है। प्याज के एक से दो नग को गाय के मूत्र में पीसकर गर्म करके बंद गांट पर लगाने से ग्रंथी खुल जाती है और दर्द कम हो जाता है। वात के कारण होने वाले दर्द जैसे की कमर दर्द, पक्षा घात, लक्वा तथा तंत्रिकाओं में दर्द आदी की स्थिती में प्याज का सेवन करने से लाब होता है। जठार और आंतों के साफ रखने का काम करती है कि उनका जो होती है रक्त वर्दक होते शक्तिदायक होती शरीर में ताकत देने वाला होता है। चुका हूं को भी जानकारी व्यरत नहीं जाती और आप सभी मित्रों को एकाई बार बोलता हूं दोस्तों कि हमारे जो आई एम भारत भूमी आयुरवेद के जनक है। यहाँ यही सारी विधी की जो है कहा जाए क्विक जानकारी यही से उत्पन हुआ है और हम लोग जो आयुरवेद के जानकारी को धीरे धीरे भूलते जा रहे हैं हम कठिन परिश्रम। करें कठिन प्रयास करें हमारे भारत भूमी से इस प्रकार के अर्पित की जानकारी हो आप। को पहला है जन्नांगों के रोग में जहां जहां रखे लगभग एक गिलास रस में चुकंदर का रस मिलाकर की रोजाना दो बार पीने से इस तरह के जन्नांगों में संबंधी जो भी रोग जन्नांग संबंधी योनि संबंधी जो भी रो में सारे रोग जर से समाप्थ हो बालों को वीडियो की बीच में बताऊंगा पत्री की बीमारी में किस प्रकार से इसका प्रयोग होता है। सिर पर लगाने से कुछ दिनों के भीतर में विश्वास नहीं करेंगे चोटे-चोटे बाल उगने शुरू हो जाते है जो बालपुर तूटकर के गिरगाम फिर से गूंधना शुरू हो जाती है बवासीर दूर करने के लिए चुकंदर खाने से बवासीर की बीमारी ठीक होती है गांट के अगर हो गए शरीर में गांट के रोग से परेशान है तो दो दिन तक मौसमी फलों का सबजी सेवन करना चाहिए तीसरा दिन प्रात काल एक गिलास पानी में नीमबू का रस और चार चमच साथ मिलाकर के पीए दिन में चार बार एक अब अंगूर तथा मौसमी का रस दिन में एक से दो बार जरूर दिये इसके बाद चुकंदर खाने से बिग बॉस तो आप यकीनन माने चुकंदर खाने से चुकंदर को पीस करके घाट पर लगा देने से कार पिघल जाते हैं शरीर की सुन्दरता बढ़ाने के लिए चुकंदर का प्रयोग कर सकते हैं मानसिक दुरबलता इसे दूर करने के लिए रोजाना का चुकंदर का सेवन किया जाए तो यह शरीर में इस स्मरन शक्ति को सबसे तक बढ़ा देते इशारों में दूद की वृध्धी दर बढ़ाने के लिए नजो माताए। बहने जो की ताजा बच्चे को जन दिया लेकिन यह स्तन से दूद नहीं करे तो चुकंदर का रस रोजाना सेवन करने से इसरों में दूद की वृध्धी होती है इसके बाद आये जानते पत्री की बीमारी ठीक करने के लिए इसका प्रयोग किस प्रकार से किया जाए तो चु बार अवशे करना चाहिए या परे कुछ सब्ताह तक निरंतर अगर आप जारी रखते हैं तो इस प्रयोग से गुर्दे की सूजन में भी जो समस्या है वह भी दूर हो जाती है और पत्री गल करके बाहर निकल